प्यार की एक कहाणी सुनो, एक लड़का था, एक लड़की थी, तो ये भी एक लव स्टोरी है, ही शी की लव स्टोरी, तो बैने नाम भी इसको दे दिया है, ही शी की लव स्टोरी तो कहानी कुछ ऐसी है कि वो बारिश की रात थी और खिड़की के काँच पर पानी की बूंदें ऐसे बह रही थी जैसे किसी का दर्द बह रहा और उसी बारिश में ही खुद को भिगो रहा था जैसे जमाने से अपना दर्द चुपा रहा था तभी एक आवाज ने उसका ध्यान अपनी और खीचा उसने कदम बढ़ाया ही था कि पिछला हर मनजर उसके आगे था घुमा वो पेंटिंग की एक एक एग्जिविशन थी जहां वो आया था पेंटिंग का शौक तो नहीं था पर दोस्तों ने प्लान मनाया था और यों तो ही की जिन्दगी में बहुत से रंग थे पर एक रंग की सदा कमी रही देखा जब पहली बाद शी को लगा जैसे वो कमी पूरी हुई ही शी के रंगों को समझ रहा था और कुछ इस तरह उनकी बातों और मुलाकातों का सिलसिला भी बढ़ रहा था ही तो पहले दिन से ही शी का दिवाना था लेकिन अब शी भी ही की दिवानी हो गई और शुरू ही शी की प्रेम कहानी हो गई इसके बाद जमाने ने उनके रिष्टे पर मोहर भी लगाई और उनके विवाहिक जीवन की शुरुवाद भी हो गई लेकिन वक्त ने फिर एक तेज रफ्तार पकड़ी ही की मस्रूफियत और शी की तनहाई कुछ बढ़ने लगे शी ने पहले ही रंगों से दूरी बना ली थी अपनी ग्रस्ती को वो सवार जो रही थी लेकिन रंगों ने उसे नहीं छोड़ा था बलकि इन तनहाईयों में तो उनका रिष्टा और बेगहरा था शी खुद को धीरे धीरे रंगों में रंग रही थी और आहिस्ता आहिस्ता उसकी भी मस्रूफियत बढ़ रही थी अब ही घर आता तो शी को नहीं पाता था पहले देर रात घर तो आती अब कई दिनों का फासला भी होता था ही को शी की ये मस्रूफियत खलने लगी थी और इसी एक बात से उनके बीच दरार भी पढ़ने लगी थी दरार गहरी हुई तो फासले बढ़ गए और दोनों ने अपने रास्ते भी अलग कर लिए पिर दिन, हफ्ते, महीने गुजरने लगे और एक दिन अचानक ही ही के कदम शी के घर की और चल दिए घर जाकर पता लगा कि शी तो अस्पताल थी मानों ही की दुनिया बेरंग होने लगी और वहां अस्पताल में, दर्द में जैसे तैसे शी खुद को समाल रही थी ही के आने की जैसे राहसीत अख रही थी बस ही को देख उसके सबर का बांध तूट गया दोनों भीगे थे उस दिन महबबत की बारिश में दोनों भीगे थे उस दिन महबबत की बारिश में पर किसी ने कोई गिला या शिक्वा ना किया लोग कहते थे कि ही शी से जलता था पर ये तो प्यार का एक रंग था जहां महबूब से मिलने को दिल तरस था ही इससे अंजान थी तो शी भी न समझ सकी पर प्यार गहरा था तो दोनों के बीच की दराज एक नन्णी परी ने आकर थी भरी ही ने शी को आसूं से माफी नामा भी लिखा और ही की मासूं कोशिशों से शी का दिल भी अपे गलने था लगा और आगे एक बार फिर शी ही की दिवानी हो गई और शुरू एंग बार पर ही शीटी प्रेम काहानी पर नहीं। था यूदू नहीं। नहीं था इस देखा इस देखाश देखा इस देखा हैं।